नमस्ते फ्रेंड्स, gardeningwithvandana में आपका स्वागत है। आज आपको आ, कुछ गार्डन में खिले हुए गुलाब के पौधे और अन्य सभी जो पौधे जो इस समय ब्लूम पे हैं उनको दिखाऊंगी और साथ के साथ एक बहुत छोटी सी शॉपिंग मैंने की है उसे भी आज दिखाऊंगी कि मैंने आज कौन-कौन से पौधे ख़रीदे हैं। तो पहले आप गार्डन का ब्लूम देखिए। ये स्टैंड तो आप लोग हमेशा देखते ही रहते हैं, तो जिनमें आप देखेंगे ये इधर डायंथस लगे हुए हैं और ये पूरी ब्लूम पे हैं। इसकी थोड़ी-थोड़ी पिंचिंग, जैसे जो पत्ते सूख फूल सूख जा रहे हैं वो उन्हें आप ऐसे ऐसे करके निकालते रहेंगे तो ये ब्लूम पूरे मतलब पूरे टाइम बना रहेगा और ये मई जून तक बहुत अच्छे से चल जाएगा। और थोड़ा सा सेव करेंगे तो ये परमानेंट रहने वाला प्लांट है। और साथ के साथ ये देखिए, ये गेंदे में कितनी अच्छी ब्लूमिंग हुई है। और गेंदे तो अभी इधर भी दिखाऊंगी, बहुत सुंदर ब्लूमिंग है। और ये जेरेनियम को देखिए, इसमें बहुत अच्छे से फूल आए हुए हैं। और ये पिटूनिया, पिटूनिया की मैं अभी रो दिखाऊंगी आपको, जो मैंने ऊपर लगा दी है सब। यहाँ से ये ये सारे पिटूनिया रहते थे वो अब मैंने हटा दिए हैं। अच्छा ये देखिए, ये जो गुलाब का पौधा है, ये ऑनलाइन मंगाया हुआ गुलाब का पौधा है। और देखिए एक साथ इसमें ये चा पांच फूल आए हुए हैं और साथ के साथ दो तीन कलियां एक साथ ही लगी हुई हैं। और ये वाला गुलाब मुझे बहुत पसंद आता है। ये हालांकि मैंने लोकल नर्सरी से ही लिया था, लेकिन इसकी ब्लूमिंग तो गजब की है, क्योंकि देखिए आप पूरा प्लांट फूलों से हमेशा भरा रहता है। और इसको क्या खाना मैं देती हूँ वो मैं अक्सर अक्सर आपको वीडियो में शेयर करती ही रहती हूँ कि इसमें एक सुपर मिक्सचर मैंने ब, मैं बनाती हूँ। और ये एक बार सुपर मिक्सचर मैं बना लेती हूँ तो तीन चार महीने पूरा अच्छे से चलता है। और फिर इसके अलावा इस पर माइक्रो न्यूट्रिएंट का फोलियर स्प्रे करती हूँ और कभी-कभी एप्सम सॉल्ट मिट्टी में डाल दिया या कभी ह्यूमिक एसिड डाल दिया। इस तरह से कुछ ना कुछ आप जब भी शावरिंग करें तो आप एन पी के भी कभी-कभी डाल सकते हैं। तो इस तरह से मैं इनको जब भी नहलाती हूँ तो कुछ ना कुछ उस इसमें डालती ही रहती हूँ। लेकिन ये है कि अब गर्मियाँ आ गई हैं, अब ये सब धीरे-धीरे हमें जो भी fertilizer हम देते हैं उसको थोड़ा कम कर देना पड़ेगा। तो ये देखिए कितनी अच्छी ब्लूमिंग हुई है। गर्मियों के मौसम पे वीडियो आएगी कि कैसे इनका रख-रखाव किया जाए, जल्दी ही मैं उसे बनाऊंगी। और ये पिंक वाला रोज़ है, छोटा ही फूल होता है, पर यह है कि बहुत सारे फूल आते हैं इसमें। ये देखिए, ये बहुत सारे फूल इसमें आते हैं। और ये वाला, ये वाला तो पेटल इसमें बहुत कम है, लेकिन बीस पच्चीस ही पेटल होंगे। अब मैं किसी दिन बैठ के इसको गिनूंगी। और ये बहुत बड़े-बड़े से फूल हैं और इसके पेटल्स बहुत बड़े-बड़े हैं, हल्की हल्की स्ट्राइप है इस पर।
और ये वाले जो फूल हैं ये डार्क पिंक कलर का है। ये कभी-कभी ऑरेंज आता है कैमरे में, लेकिन है ये पिंक, डार्क पिंक कलर का है। जो ये वाला पिंक आप देख रहे हैं, इससे जो डार्क वाला पिंक आता है वो है ये। देखिए इसकी कली बिल्कुल रेड ऐसे आती है, ये देखिए। और इसके फूल बहुत अच्छे मुझे लगे। और ये भी एक बहुत ही अच्छी वैरायटी है, आ, कोई फामिदा करके आ, इसकी वैरायटी है। ये भी ऑनलाइन ही मंगाया हुआ है। अब ये खिलेगा तो मैं एग्जैक्ट आपको गूगल पे सर्च करके इसको दिखाऊंगी। और ये वाला गुलाब भी की भी वैरायटी बहुत अच्छी है। ये वाला और ऑरेंज वाला जो गुलाब है, ये दोनों मैं एक साथ लाई थी और इन दोनों में बहुत अच्छी ब्लूमिंग होती रहती है। ये लोकल नर्सरी से ही लिया था। ये सीजन जब आता है तो आप इस तरह के पौधे बहुत आ, मिल जाते हैं नर्सरीज पे, क्योंकि इसमें कलियां आप देखिए कितनी भर भर के आई हुई हैं। और इसे बड़ा पॉट जब मिलेगा तो ये खूब अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। और ये डैंथस भी बहुत अच्छे से चल रहे हैं अभी, ये देखिए। और ये पेपर फ्लावर तो अब जाके बहुत ब्लूमिंग हो रही है, इसमें बहुत ज़्यादा फूल आए हुए हैं। देखिए बहुत सुंदर पेपर फ्लावर लग रहे हैं और इसके एक भी फ्लावर स्पेंट नहीं हुए हैं। सबसे ये जो सब पहला फूल है इसका, ये देखिए ये कैसा हो रखा है, लेकिन ये है कि बिल्कुल हटा नहीं है कि ये सूखने जैसा अभी नहीं हुआ है। और ये मुझे लगता है कि ये सूखेगा भी नहीं, इसी तरह से ही रहेगा। और शाम का समय है, थोड़े थोड़े से ये गज़ानियाँ अब बंद हो रहे हैं। अब इधर के फूलों से मिलिए। यहाँ देखिए ये गज़ानिया, ये बहुत अच्छा, रोज़ इतने फूल आते हैं, किसी भी दिन ऐसा नहीं होता है जिस दिन फूल इसमें कम हो। और ये येलो वाला रोज़ और ये पिंक रोज़, ये भी बहुत सुंदर खिलते हैं और पूरे बंच में भर भर के एक में दो दो तीन एक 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 ब्रांचेज में दो दो तीन तीन फूल आते हैं। ये देखिए ऐसे इसकी कलियां आप देखिए कितने फूल इसमें आते हैं। गुलाब जैसे मैं नहीं उगा पाती थी उस तरह से गुलाब ने मतलब हर चीज़ में संतुष्ट किया है मुझे कि हाँ अब लग रहा है कि मेरे यहाँ भी रोज़ गार्डन बन सकता है। ये देखिए, और ये वाला तो वैलेंटाइन रोज़ इसको बोलते हैं और बहुत सारे लोग इसको देसी रोज़ भी बोलते हैं। और लेकिन ये ये कलियाँ आप देखिए इसमें, और गमले में दस इंच के गमले में ये लगा हुआ प्लांट है। और इधर भी, और ये वही कश्मीरी रोज़, ये देखिए इसमें कितने फूल आते हैं, बहुत भर भर के फूल इसमें आते हैं। और अब ये ये सारे फूल अब धीरे धीरे चले जाएंगे, तो मैंने सोचा आपको दिखा भी दूं। ये अलाइसम है, ये डॉग फ्लावर, ये वर्बीना। वर्बीना में देखिए जब ऐसे फूल सूख जाते हैं तो इन्हें यूँ हटा दिया करिए, तो फिर ये कंटिन्यू बने रहेंगे आपके यहाँ। और ये वाइट वाला, वर्बीना, ये भी बहुत अच्छे फूल आते रहते हैं इसमें। और ये देखिए कैलेंडुला, और साथ के साथ ये देखिए ये गेंदे हैं और ये कैलेंडुला, ये गजानिया और ये भी कैलेंडुला। इस समय आपको हमेशा बोलती हूँ कि ये गेंदे से पूरा रो भर जाता है, तो वो यूं ही भर गया है, आप पूरा देखिए, ये देखिए। और ये वाला प्लांट तो आप लोग रोज़ देखते ही रहते हैं, रोज़ प्लांट है। और ये पेंजी का पौधा, दो प्लांट हैं यहाँ, बहुत छोटे छोटे प्लांटर में लगे हुए हैं। यहाँ आप नेस्ट्रीशियम को देखिए, ये इतनी ब्लूमिंग है, इस पे मैं एक भी वीडियो नहीं बना पाई हूँ। और ये अपने आप से उगे हुए पौधे हैं, इस पे एक छोटा सा वीडियो ज़रूर डालूंगी। और ये देखिए ये अडेनियम है जिसकी प्रूनिंग मैंने की थी और रीपॉटिंग भी की थी, तो ये देखिए इसमें पत्ते आने शुरू हो गए हैं। ये देखिए ये छोटे छोटे नोट देखिए निकल रहे हैं और इन्हीं पे पत्तियां और फूल लगेंगे। ये देखिए गुड़हल पे fertilizer बनाने का, यहाँ देखिए ये सिनरेरिया अपनी पूरी ब्लूमिंग पे है। अब ये धीरे धीरे चला जाएगा, ये सारे प्लांट अब धीरे धीरे ख़त्म हो जाएंगे। सिनरेरिया वगैरह देखिए अब ये थोड़े थोड़े स्पेंट भी हो रहे हैं। और इसके साथ ही साथ यहाँ देखिए आप, ये यहाँ पिटूनिया लगे हुए हैं और ये बाहर से तो और भी अच्छा लगता है। और ये वही रोज़ का प्लांट। अब हम अपनी शॉपिंग देखते हैं। देखिए ये पिटूनिया के पौधे मैं लाई हूँ, हालांकि अब लाने का बिल्कुल मौका नहीं था, नहीं लाना चाहिए अब, लेकिन ये वही है कि मेरे पास जो नहीं रहता है वो एकदम लालायित हो जाती हूँ मैं लेने के लिए। तो यही ये पिटूनिया के पौधे ले आई हूँ और इसे भी किसी गमले में लगा दूँगी। ये बहुत एक महीने चलेगा चलेगा, इससे ज़्यादा नहीं चलेगा। और ये एक मैं लाई हूँ नोलीना पाम, और जब इसे मैं लगाऊंगी तो दिखा दिखाऊंगी आपको। ये नीचे से एक ऐसे गोल सा नारियल के जैसा इसका कोडेक्स होता है, इसी की खूबसूरती के लिए इसको लगाया जाता है। ये इस मिट्टी में दबा हुआ है, जब इसको खोलूंगी तो दिखा सकती हूँ। और ये देखिए ये दो जरबेरा मैं लाई हूँ। जरबेरा के पास में आ, के तो मेरे बहुत सारे प्लांट हैं, लेकिन ये कलर कलर वैरायटी बढ़ाने के लिए मैं लाई हूँ। ये देखिए ये पीच कलर का, लाइट पिंक कलर का है, और ये वाला येलोइश है पर ये पीच कलर का है, बहुत ही अच्छा सा कलर है। और ये पिंक कलर में है, एक डार्क पिंक में है मेरे पास और येलो कलर में भी है, जिसके एक प्लांट से मैंने पांच प्लांट बनाए थे, तो वो आपको मैं दिखाती ही रहती हूँ अक्सर।
और ये बहुत ही ये वाला जो प्लांट है ये इसकी थोड़ी केयर नहीं हुई है नर्सरी में, लेकिन है ये वैरायटी बहुत अच्छी। तो कभी-कभी जब वो भले ही प्लांट बहुत हेल्दी नहीं दिख रहा हो, लेकिन ये कि वैरायटी वो अच्छी मिल जाती है तो मैं ले लेती हूँ, क्योंकि जरबेरा की केयर कैसे करनी है और इसे कैसे अपने यहाँ अच्छे से मैं बना लूँगी। देख कर देखिएगा आप इसको आने वाली वीडियोज़ में ये और अच्छा मल्टीप्लाई होगा। तो यही शॉपिंग थी मेरी। तो मेरा ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। नमस्ते फ्रेंड्स।